प्यारे विद्यार्थियों, नमस्कार। आशा करती हूँ कि आप सब तंदुरुस्त होंगे और पढ़ाई के प्रति आप सबका उत्साह कायम होगा। आज हम सातवीं कक्षा के विज्ञान का अठारहवां अध्याय अपशिष्ट जल की कहानी पढ़ेंगे। सबसे पहले हम यह जान लेते हैं कि हमने पहले क्या सीखा। हमें जल कहाँ से प्राप्त होता है? हम जल का उपयोग किस लिए करते हैं? क्या हम जल को दूषित भी कर रहे हैं? जल को दूषित क्यों नहीं करना चाहिए? आज हम क्या सीखेंगे? जल की उपलब्धता, वाहित मल क्या है, जल शोधन एक घटनापूर्ण यात्रा, अपशिष्ट जल उपचार यंत्र, स्वच्छता और रोग। अपशिष्ट जल की कहानी। बच्चों, क्या आप जानते हो उपयोग के लिए उपयुक्त स्वच्छ जल सभी को उपलब्ध नहीं है? संसार की जनसंख्या का बहुत बड़ा भाग दूषित जल के उपयोग के साथ होने वाले रोगों के साथ पीड़ित है और मृत्यु का ग्रास हो जाता है। अलवण अर्थात ताज़े जल की आपूर्ति में बढ़ती कमी का कारण जनसंख्या वृद्धि, प्रदूषण, औद्योगिक विकास तथा कुप्रबंधन है। इस स्थिति की गंभीरता को समझते हुए विश्व जल दिवस 22 मार्च 2005 को संयुक्त राष्ट्र की जनरल असेंबली ने 2005 से 2015 की अवधि को जीवन के लिए जल पर कार्य के लिए अंतर्राष्ट्रीय दशक के रूप में घोषित किया है। इस दशक में किए जाने वाले सभी प्रयासों का उद्देश्य सुरक्षित पेयजल उपलब्ध कराना था। वाहित मल क्या है? वाहित मल द्रव रूपी अपशिष्ट होता है। घरों, उद्योगों, अस्पतालों, कार्यालयों और अन्य उपयोगों के बाद प्रवाहित किए जाने वाला अपशिष्ट जल वाहित मल कहलाता है। वाहित मल में घुले हुए और निलंबित अशुद्धियाँ अर्थात अपद्रव्य होते हैं। इन अशुद्धियों को प्रदूषक कहा जाता है। वाहित मल में प्रदूषकों की किस्में। कार्बनिक अशुद्धियाँ जैसे मानव मल, जैविक अपशिष्ट पदार्थ, तेल, यूरिया, पीड़कनाशी, शाकनाशी, फल और सब्जी का कचरा आदि।
अकार्बनिक अशुद्धियाँ जैसे नाइट्रेट, फॉस्फेट, धातुएँ, फास्फोरस और नाइट्रोजन युक्त पदार्थ। जीवाणु, हैजा और टाइफाइड आदि रोग उत्पन्न करने वाले क्रमशः विब्रियो कॉलेरा एवं सैल्मोनेला पैराटाइफाई। अन्य सूक्ष्म जीव, पेचिश आदि रोग उत्पन्न करने वाले प्रोटोजोआ। जल शोधन। बच्चों, जल शोधन क्रिया में एक परिवहन तंत्र आवश्यक भूमिका निभाती है। इस तंत्र को मल विसर्जन अथवा सीवरेज कहा जाता है, जो भूमि के अंदर छोटे और बड़े पाइपों का एक जाल है, जिसे सीवर कहते हैं। मल विसर्जन वाहित मल को उसके उद्गम स्थल से उसके निपटान के स्थान अर्थात उपचार संयंत्र तक ले जाता है। यह वाहित मल अधिक सीवरों के द्वारा एक स्थान पर एकत्रित होता है, जिसे मैनहोल कहा जाता है। मैनहोल में से पूर्ण अपशिष्ट जल या वाहित मल उपचार संयंत्र में भेज दिया जाता है, जिसके बारे में हम आगे पढ़ेंगे। अपशिष्ट जल उपचार संयंत्र। अपशिष्ट जल उपचार संयंत्र के बारे में समझने के लिए हम एक क्रियाकलाप करेंगे। इस क्रियाकलाप को करने के लिए अपने सहपाठियों को समूहों में विभाजित कर लें। प्रत्येक चरण में प्रेक्षणों का रिकॉर्ड कीजिए। सबसे पहले कांच के किसी बड़े जार को तीन चौथाई भाग तक पानी से भर लीजिए। इसमें कुछ घास के तिनके अथवा संतरे के छिलके जैसे कार्बनिक अपशिष्ट थोड़ी मात्रा में अपमार्जक और स्याही अथवा किसी रंग की कुछ बूंदें मिला दें। जार में ढक्कन लगाकर उसे अच्छी तरह हिलाएँ और मिश्रण को दो दिन तक धूप में रखा रहने दें। दो दिन बाद मिश्रण को फिर से हिलाएँ और इसकी अल्प मात्रा नमूने के तौर पर किसी परख नली में डालें। इस परख नली में उपचार से पहले नमूना एक की चिट लगाकर इसे नामांकित करें। मिश्रण की गंध कैसी है? कांच के जार में शेष बचे मिश्रण में जलजीवशाला एक्वेरियम के वातित्र से कई घंटों तक वायु के बुलबुले गुजारें। वातित्र को रात भर जुड़ा रहने दीजिए ताकि मिश्रण का कुछ घंटों तक वातन हो सके। यदि आपके पास वातित्र नहीं है तो यांत्रिक विलोड़क अथवा मिक्सर का उपयोग कीजिए।
आपको इसे अनेक बार विलोड़ित करना पड़ सकता है। अगले दिन जब वातन प्रक्रम कुछ घंटों तक हो जाए तो किसी अन्य परख नली में दूसरा नमूना डाल दीजिए। इसे वातन के बाद नमूना दो के रूप में नामांकित कीजिए। फिल्टर पत्र के एक टुकड़े को मोड़कर शंक्वाकार बना लीजिए। अब फिल्टर पत्र को स्वच्छ पानी से गीला कर लीजिए और फिर शंकु को कीप में लगा दीजिए। कीप को किसी स्टैंड पर लगाइए। कीप में पहले बालू, उसके ऊपर महीन बजरी और अंत में मध्यम साइज की बजरी की परतें बिछाएँ। बचे हुए वातित द्रव को फिल्टर करके बीकरों में भर दीजिए। द्रव को फिल्टर से बाहर गिरने मत दीजिए। यदि फिल्टर किया द्रव स्वच्छ ना हो तो इसे तब तक फिल्टर करते रहिए जब तक कि आपको स्वच्छ जल नहीं मिल जाता। फिल्टरित जल के नमूने को तीसरी परख नली में डालिए और उसे फिल्टरित जल नमूना तीन के रूप में नामांकित कीजिए। चौथी परख नली में फिल्टरित जल का एक अन्य नमूना लीजिए। इसमें क्लोरीन की गोली का एक टुकड़ा मिलाइए। इसे अच्छी तरह से मिलाइए जब तक जल स्वच्छ ना हो जाए। परख नली को क्लोरीनीकृत नमूना चार के रूप में नामांकित कीजिए। सभी परख नलियों के नमूनों का ध्यानपूर्वक अवलोकन कीजिए। इन्हें चखिए मत, केवल उनकी गंध सूंघिए। अब आप निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। वातन के बाद द्रव के रंग रूप में आपको क्या परिवर्तन दिखाई देते हैं? क्या वातन से द्रव की गंध बदल जाती है? बालू के फिल्टर द्वारा किस प्रकार की अशुद्धियाँ दूर हो गई थीं? क्या क्लोरीन से दूषित जल का रंग लुप्त हो गया था? क्या क्लोरीन की अपनी कोई गंध होती है? क्या यह अपशिष्ट जल की गंध से अधिक अरुचिकर होती है? तो चलिए, इस क्रियाकलाप के बाद अब हम अपशिष्ट जल उपचार संयंत्र के बारे में पढ़ते हैं। अपशिष्ट जल के उपचार में भौतिक, रासायनिक और जैविक प्रक्रम सम्मिलित होते हैं, जो जल को संदूषित करने वाले भौतिक, रासायनिक और जैविक द्रव्यों को पृथक करने में सहायता करते हैं। सर्वप्रथम अपशिष्ट जल को ऊर्ध्वाधर लगी छड़ों से बने शलाका छन्ने अर्थात बार स्क्रीन से गुजारा जाता है। इससे अपशिष्ट जल में उपस्थित कपड़ों के टुकड़े, डंडियाँ, डिब्बे, प्लास्टिक के पैकेट, नैपकिन आदि जैसे बड़े साइज के संदूषक अलग हो जाते हैं। अब वाहित अपशिष्ट जल को ग्रिट और बालू अलग करने की टंकी में ले जाया जाता है।
इस टंकी में अपशिष्ट जल को कम प्रवाह से छोड़ा जाता है, जिससे उसमें उपस्थित बालू, ग्रिट और कंकड़ पत्थर उसकी पेंदी में बैठ जाते हैं। फिर जल को एक ऐसी बड़ी टंकी में ले जाया जाता है जिसका पेंदा मध्य भाग की ओर ढलान वाला होता है। जल को इस टंकी में कई घंटों तक रखा जाता है, जिससे मल जैसे ठोस उसकी तल के मध्य भाग में बैठ जाते हैं। इन अशुद्धियों को खुरचकर बाहर निकाल दिया जाता है। यह आपंक अर्थात स्लज होता है। आपंक को एक पृथक टंकी में स्थानांतरित किया जाता है, जहां यह अवायवीय जीवाणुओं द्वारा अपघटित हो जाता है। इस प्रक्रम में उत्पन्न होने वाली बायोगैस का उपयोग ईंधन के रूप में अथवा विद्युत उत्पादन के लिए किया जा सकता है। अपशिष्ट जल में तैरने वाले तेल और ग्रीस जैसी अशुद्धियों को हटाने के लिए अपमथित्र स्किमर का उपयोग किया जाता है। इस प्रकार साफ किया गया जल निर्मलीकृत जल कहलाता है। निर्मलीकृत जल में पंप द्वारा वायु को गुजारा जाता है, जिससे उसमें वायवीय जीवाणुओं की वृद्धि होती है। ये जीवाणु निर्मलीकृत जल में अब भी बचे हुए मानव अपशिष्ट पदार्थों, खाद्य अपशिष्ट, साबुन और अन्य अवांछित पदार्थों का उपभोग कर लेते हैं। अब शीर्ष भाग से जल को निकाल दिया जाता है। सक्रियित आपंक लगभग सत्तानवे प्रतिशत जल है। अपचारित जल में अल्प मात्रा में कार्बनिक पदार्थ और निलंबित तत्व होते हैं। इसे समुद्र, नदी अथवा भूमि में विसर्जित कर दिया जाता है। प्राकृतिक प्रक्रम इसे और अधिक स्वच्छ कर देते हैं। कभी-कभी जल को वितरण तंत्र में निर्मुक्त करने से पहले उसे क्लोरीन अथवा ओजोन जैसे रसायनों से रोगाणु रहित कर लेना आवश्यक होता है। स्वच्छता और रोग। स्वच्छता की कमी रोगों का कारण है। रोगों का अन्य कारण खुले में वाहित मल का प्रवाह और वाहित मल की व्यवस्था में कमी भी है। खुले स्थानों और जल स्रोतों के निकट मल त्याग करने से जल दूषित हो जाता है और इस दूषित जल में हैजा, टाइफॉइड, पोलियो, मेनिंजाइटिस, हेपेटाइटिस और पेचिश जैसे रोग फैलते हैं। अच्छी गृह व्यवस्था बनाए रखने की प्रक्रिया। विशिष्ट पदार्थों और प्रदूषकों को उनके स्रोत पर ही कम करने अथवा हटा देने की एक विधि इस बात के प्रति सचेत रहना है कि आप नालियों में किस प्रकार के पदार्थ बहा रहे हैं।
खाना पकाने के तेल और वसाओं को नाली में नहीं बहाना चाहिए। ये पाइपों में कठोर पदार्थों की परत जमाकर उन्हें अवरुद्ध कर सकते हैं। खुली नाली में वसा मृदा के रंध्रों को बंद कर देती है, जिससे उसकी जल को फिल्टर करने की प्रभाविता कम हो जाती है। तेल और वसाओं को कूड़ेदान में ही फेंकें। पेंट, विलायक, कीटनाशक, मोटर तेल, औषधियाँ आदि रसायन उन सूक्ष्म जीवों को मार सकते हैं जो जल के शुद्धिकरण में सहायक होते हैं, इसलिए इन्हें नाली में मत बहाइए। प्रयुक्त चाय की पत्ती, बचे हुए ठोस खाद्य पदार्थ, मृदु खिलौनों, रुई, सैनिटरी टॉवल आदि को भी कूड़ेदान में ही फेंका जाना चाहिए। ये नालियों को अवरुद्ध कर देते हैं। ऐसे अपशिष्ट ऑक्सीजन का मुक्त प्रवाह नहीं होने देते हैं, जिससे निम्नीकरण का प्रक्रम बाधित होता है। दोहराई, जल जीवन के लिए बहुत आवश्यक है। स्वच्छ जल की आपूर्ति में दिन ब दिन कमी आ रही है। जनसंख्या में वृद्धि, प्रदूषण, औद्योगिक विकास आदि ताज़े जल की उपलब्धता पर बुरा प्रभाव डालते हैं। वाहित मल द्रव रूपी अपशिष्ट होती है। अपशिष्ट जल उपचार संयंत्र द्वारा साफ जल प्राप्त किया जाता है। स्वच्छता की कमी रोगों का कारण है। खुले स्थानों पर मल त्याग कई रोगों का कारण बनता है। जल को दूषित होने से बचाने के लिए घरों में अच्छी व्यवस्था होना आवश्यक है। बच्चों, अब मैं आपसे कुछ प्रश्न पूछूंगी और उम्मीद करती हूँ कि आपको इनके उत्तर आते ही होंगे। सबसे पहले रिक्त स्थान भरो। जल को साफ करना डैश को दूर करने की प्रक्रिया है। तो इसका उत्तर है प्रदूषकों। अगला रिक्त स्थान, कम सफाई से डैश फैलते हैं। तो इसका उत्तर है रोग। अगला रिक्त स्थान, दूषित जल के साथ फैलने वाले कोई दो रोगों के नाम डैश और डैश हैं। तो वो दो रोग कौन से हैं? पोलियो और हैजा। मेरा अगला प्रश्न, अपशिष्ट जल उपचार संयंत्र में बार स्क्रीन का क्या कार्य है?
बार स्क्रीन से अपशिष्ट जल में उपस्थित कपड़ों के टुकड़े, डंडियाँ, डिब्बे, प्लास्टिक के पैकेट आदि जैसे बड़े संदूषक अलग हो जाते हैं। मेरा अगला प्रश्न, मल विसर्जन तंत्र क्या है? मल विसर्जन तंत्र भूमि के अंदर छोटे और बड़े पाइपों का एक जाल है जो वाहित मल को उसके निपटान के स्थान तक ले जाता है। आज का अगला प्रश्न, अच्छी गृह व्यवस्था के कोई दो तरीके बताओ। तो अच्छी गृह व्यवस्था का पहला तरीका है, खाना पकाने के तेल को नाली में नहीं बहाना चाहिए। और इसका दूसरा तरीका है, पेंट, विलायक, कीटनाशक आदि जल के शुद्धिकरण में सहायक सूक्ष्म जीवों को मार देते हैं, इसलिए इन्हें भी नाली में नहीं बहाना चाहिए। इसी के साथ हमारा यह अध्याय समाप्त होता है। आशा करती हूँ कि आप सबको यह अध्याय समझ आ गया होगा। बच्चों, तंदुरुस्त रहें, पढ़ते रहें और बढ़ते रहें। धन्यवाद।